नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल समीर सिंग गाडन में और आज हम जो लेकर के आपके लिए आये हैं इंफोर्मेशन वो है अम्रूद यानि गौवा अम्रूद से रिलेटे इंफोर्मेशन इसलिए लेकर के आया हूं कि मेरे पास बहुत सारे कोश्चन इन दिनों आ रहे हैं कि हमारे अम्रूद में फल नहीं रुक रहे हैं फल गिर जा रहा है या फिर फल ही नहीं आए फूल ही नहीं आए चार साल का पोधा है छे साल का पोधा है तो आखिर इसका क्या कारण होता है क्योंकि देखिए आपके सामने है मेरे पास ये अम्रूद क चोटे से पोधे हैं थाइबान पिंक का है थाइबान पिंक बोलते हैं इसको यह देखें इसके अंदर दो इधर है दो चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा पंदरा सोला फल जो है इसके अंदर आ रहा है और यह देखें फल में कनवर्ट भी हो रहा है भी फूल खिलने के बाद देख रहे हैं आप फ़ल में कनवर्ट हो रहा है इसके अंदर भी देखिए पूरा उपर से नीचे था कि छोटे छोटे पोधों में लगा हुआ है तो ऐसा क्या है कि इसमें तो इतने फूल आ रहे हैं और फल भी रुखने को हो रहा है लेक दिये है यह सारे ग्राप besteht एक या कहलें इंच से त्यास किया वाव दाध길 जो क्या आप देख रहे हैं कि साल भर का भी नहीं च्रह मेने का पौधा 국스를 हैं इतने सारी कलियां है और झालियोट किया अबसे कहा होता है कारण यह होता है अम्रूद जो है केलिशम ऑरiono कर चाह्यी आपने सुना होगा कि अमरूद खाई है तो खून की कमी भी दूर होती है विटामिन सी भी होता है बहुत कुछ इसके अंदर होता है तो वो सब जो एंडरिच है तो वो चीजें इसको चाहिए अब हम आमतवर पे क्या करते हैं गोबर की खाट डालते हैं जो कि हमारा ट्रेडि लगा है उसकी जड़ खोद के चारो साइड से और उसमें डालेंगे तो यह दिकतें जो आ रही है यह दिकतें आपकी बंद हो जाएंगे तो आई यह जानते हैं कि इसको हम घर में भी लगा सकते हैं बहुत लोगों का कुशन यह होता है कि क्या हम छट पे गमले में रही चाहिए यह भी हम जानते हैं और कैसे लगाना है आए हमारे साथ बने रही हम जाते हैं पूरी इंफोर्मेशन इसका स्पेस कि ctna बड़ा होना चाहिए जिसमें हमें यहां करते हैं हम छोटे गमले में यहां जरूप है और प्लाइंट परमानेंटी लुग लगादी है और हमारी की पूरी कर देता है देखे किटनी बड़ी कड़ी लगी हुई है तो इसी तरह दूसरे में हम लगा देंगे यह अमरूद अब अमरूद लगाने के लिए है सबकुछ त्यार करके इसमें डाला हुआ है देखिए त्यार है और हमें क्या करना है बीच में खोदना है और उसके अंदर जो जरूरी एक वल सकेंगी हिए इसको हम पीच में खड़ा बना लेंगे और माप के देख लेंगे यह जड़ पूरी जा रही है अगर जा रही है तो ठीक है नहीं तो और खो देंगे तो यह देखें हम इसको रखें आपके ठीक है यह थोड़ा सा और गैरा कर लेतें क्योंकि कुछ घाद बाद हमें डालना है यह देखिए यह हमने कर लिया आप जैसे कि मैंने बताया कि आइरन और जो कैल्शियम रीच होता है कैल्शियम के लिए कैल्शियम फॉस्पॉरस जिंक के लिए हमने थोड़ा इसके अंदर डाल दिया ताकि इसकी रूर जब फैलेंगी तो यह यहां से ले बढ़ेगा नि बढ़ा है तो इसको हम देखिए इस तरह से निकाल देंगे लिफाफा खराब करना पड़ेगा नहीं तो इस अप्रेल के महीने में पौधा लगा रहे हैं हम अगर यह रूट डिस्टरब हो गई यह देखिए रूट किस तरह से चल रही है इसमें देख रहे मिक्स पूर्ट का जो खाद होता है इसको हम इसको अच्छे से तोड़ा डाल देंगे रूट डिस्टरब नहीं किया है इसलिए मैं डालना यह प्रेफर कर रहा हूं कि इसके साथ साथ डल जाएगा रूट सारी चलती हुई रूट से हैं इसकी और हमने यह तीन मुठी अरॉ थोड़ा सा स्टोन पौडर भी उपर से भी डाल देंगे अगर घुल के जाता है तो वह जाए वस इतना ही डालना है आपने और इस मिट्टी को इसके साथ साथ खैला देना है बहुत ज्यादा प्रेसराइज नहीं करना है इसको मतलब दवाना नहीं है यह देखते तो यह आ एक दिन पानी देंगे तो आई होब कि तीन से चार दिन तक पानी देने के अवसकता नहीं है हो सकता है कि पांस दिन भी बात देना पड़े पोधा चोटा है और यही पोधा अगर बड़ा हो जाए तो डेली डालना पड़ेगा या दिन में दो बार डालना पड़ेगा हो सक तो तुस्तों इस तरह से लगाईए और अपने घर में अपनी छत पे अपनी बालकनी में अमरूत अपने घर के अमरूत का स्वाथ और ग्यनिक अमरूत का स्वाथ आप सभी ले सकते हैं